Hello guys, welcome back to my new videos में बात करने वाले हैं हम निफ्टी बैंक के बारे में। कल किस तरीके से प्लानिंग करना चाहिए, कल इसका एक्सपायरी, कल मिल सकता है बड़ा मूव। क्यों मिल सकता है बड़ा मूव? बिकॉज दो दिन से फुल ऑन मार्केट साइडवेज है। कल जितना मार्केट साइडवेज था आज उससे ज़्यादा साइडवेज रहा है मार्केट, और लोगों का एसएल हंट किया है बहुत बुरी तरीके से। हम भी आज बहुत ज़्यादा परेशान हुए, दिखा देते हैं आप लोगों को। तो ये अपना टेलीग्राम ग्रुप है जहाँ पर हम ट्रेड्स वगैरह अपने मेंबर्स के जो देते हैं वो यहाँ पर शो करते हैं। आप लोग को भी स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी देता हूँ। तो यहाँ पे देखो 47,700 के ऊपर मैंने आपको दिया था स्कैल्प, जो कि बना नहीं आज के दिन। साथ में हमने अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया था जो बना 50-60 पॉइंट का, उसी में थोड़ा बहुत लोगों ने प्रॉफिट भी बनाया है निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर, जो आपके सामने है। लॉसेज भी हैं, प्रॉफिट भी हैं। तो भैया मिक्स दिन रहा है आज के दिन, हालांकि लॉसेज कम होते हैं, बट आज थोड़ा सा ऐसा था कि बैंक निफ्टी में तो भाई मतलब 10, 12, 15 पॉइंट का ऐसा मूव मिल रहा था जो कि काफ़ी ख़राब है, क्योंकि हम इतने मूव के लिए नहीं मार्केट में बैठे हैं, हमें बड़े मूव्स चाहिए। और मार्केट में आज दिक्कत क्या हुई ना, ये वाला जो मूव था ये कैप्चर करना मिस कर दिया मैंने। ये कैप्चर हो जाता तो दिन बन जाता। पॉइंट क्या था ना कि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने कल भी आपको समझाया था, ये सपोर्ट टूटेगा तो मार्केट का पहला टारगेट ये था और दूसरा टारगेट ये वाला एरिया था। लेकिन दिक्कत क्या हुई, दिक्कत हुई मार्केट ने किया सेलर्स को ट्रैप। मेरा व्यू मतलब था, लेकिन पूरे तरीके से ऐसा था क्योंकि मैं अपने मेंबर्स को ना एक साथ दो ट्रेड नहीं दे सकता। इसकी क्लोजिंग नीचे आई थी, लेकिन इसकी जो नेक्स्ट कैंडल है इसने अच्छा खासा क्लोज किया और मैं इस टाइम पर वन मिनट टाइम फ्रेम को देख रहा था, पाँच मिनट नहीं देखा। ये हुई है मेरे से आज के दिन मिस्टेक। मैंने आपको कुछ दिन पहले ही समझाया था इस तरह का जो सेटअप होता है वो ट्रैप करने वाला सेटअप होता है। किनको, यहाँ पर जो पुट साइड में गए होंगे, जो सेलर्स होंगे, यहाँ पर बे, यहाँ पे, यहाँ पे जो लोग वेट कर रहे होंगे ना कि मार्केट गिरेगा और यहाँ पर हम आ, आ, पुट साइड के लिए जाएंगे। मेरा भी व्यू था, लेकिन मेरा ये वाली जो चीज़ है ये भी आपको मैंने समझा रखी है। बट दिक्कत क्या हुई, दिक्कत ये हुई कि मैं एक मिनट के चार्ट पे था, मैंने ये चीज़ मिस कर दी, जिसके चक्कर में ये मूव मिस हो गया। क्योंकि मैंने कुछ टाइम पहले ही आपको बताया था कि इस तरीके से ट्रैप ट्रेडिंग होती है, नीचे यहाँ पर फंसाया और उसके बाद मार्केट को ऊपर ले गए और उसके बाद जब ये छूट गया तो फिर इसको करने की कोई मतलब बनता ही नहीं था। अदरवाइज़ अगर आप ये पकड़ते तो फिर आप देखो यहाँ पर भी बायर्स को टैप ट्रैप किया गया और फिर से मार्केट को नीचे लाया गया। लेकिन यहाँ पे दिक्कत क्या हुई है, यहाँ पे धीरे धीरे मार्केट नीचे आया और यहाँ पे जो प्रीमियम बढ़ा होगा ना वो बहुत ही शानदार प्रीमियम बढ़ा होगा। उसके अलावा अगर आप देखोगे तो मार्केट ने क्या किया है, फुल ऑन साइडवेज, लंबी लंबी ये कैंडल छोटी विक्स बड़ी, कैंडल छोटी विक्स बड़ी, जो मैंने हमेशा समझा रखा है। जब ऐसा होता है समझ जाओ कि मार्केट आज या तो आपसे पैसा लेने वाला है या आप काम ही मत करो तो ज़्यादा बढ़िया है। अब यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि पूरा दिन मार्केट 640 से लेके 540 ऑलमोस्ट 100 पॉइंट में पूरा दिन निकला है।
Bank Nifty का, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 200 पॉइंट में निकला है। इतने छोटे छोटे कैंडल्स आपने बहुत कम देखे होंगे बैंक निफ्टी के अंदर, लेकिन अभी भी हमारा जो जोन है वो जोन पूरा बड़ा वाला ही है। हम इसके अंदर कम से कम ट्रेड करेंगे। हालांकि मैंने अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया जो पुट साइड में ठीक ठाक चला भी था। आ, एक सेकंड तो बता देता हूँ, आई थिंक मैंने जो ट्रेड दिया था वो इस, इस एरिया में था। आ, एक बार देख लेते हैं। हाँ, अराउंड 120 पे मैंने अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया था और ये वही टाइम फ्रेम है जब ये मार्केट यहाँ पे गिरा। यहाँ पर भी एसएल लोगों के कटे, उसके बाद ही ट्रेड प्लान किया गया था। 130 यानी कि हाँ ये वाला टाइम फ्रेम है ना मेरे हिसाब से, यस। तो पॉइंट अब यही आ जाता है कि कल क्या हो सकता है, कल की प्लानिंग कैसे होनी चाहिए। तो देखो सिंपल है, कल है इसकी एक्सपायरी, बड़े मूव मिल सकते हैं, लेकिन बड़े मूव्स कैप्चर कब करेंगे? बड़े मूव्स कैप्चर होंगे, एक सेकंड दो मुझे इसको हटाने दो, जब हमारा मार्केट 47,700 के ऊपर निकलेगा या फिर हमारा मार्केट 46,500 के नीचे निकलेगा। ये 200 पॉइंट के अंदर मिनिमम से मिनिमम ट्राई करेंगे हम ट्रेड करने का। इस बॉक्स के अंदर मिनिमम से मिनिमम ट्राई होगा कि हम इसमें ट्रेड करें। हम चाहेंगे या तो इसके मार्केट बाहर निकले या इसके नीचे आए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा no trade zone, trap zone ये मान के चल लो। यहाँ पर आप प्रॉफिट बहुत कम कर पाओगे अगर कर पाओगे, स्कैल्प कर पाओगे, और उसमें भी आप देखो किस तरह की कैंडल्स हैं, तो वो एक प्रॉब्लम है। तो मैं बस यही बोलूँगा कि इसके ऊपर करो, इसके नीचे करो, आपको बिग मूव्स मिल सकते हैं। और आपको और अच्छा कुछ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम पर आ जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उधर से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, समझने को मिलेगा। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है मेरे से पूछ सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं कल सुबह। Thank you.